हो तेरे नेना मेरे नेनों से मीठी मीठी बाते करते हैं बीचलन बीचलन तो अगर आप अब तक कनफ्यूज होते रहे हैं कि आज के बास जिंदगी भर नहीं भूलियेगा दोस्तों सबसे पहले एक बात हम आपको बता दें माध क्या है? माध एक आउसत है आउसत एवरेट चेप्टर आपने परा है कि दी गई रासी जितनी भी रासी राती है उनके योगफल में उस रासी के संख्या से भाग देने पर आउसत पराप्थ होता है जैसे मालो कि 6 और 12 है आईनका का है आउसत तो दुन्यों को जोर करा दूसे भाग क्योंकि दूगों को जोर है तो दूइये से भाग लगाएंगे अब 12,6,18 18 को दूसे भाग दे दिया तो हुआ कितना? नौ 12,6,18,18 को दूसे भाग तो नौ यही हुआ एम्हरेज या इसी को कहिये माध्धे ठीक न? माध्धे जो है आउसत ही है आउसत को ही माध्धे कहा जाता है तो एक बात तक किलियर हो गया क्योकि आपने आउसत पहले से पर रखा था तो अब किलियर हो गया और माल लीजिए दोस्तों कि अगर माल लिजे 4, 4, 8, 6, 14, 12, 16, 4, 20, 26, 26, 26, 23, 36, चलिए अगर माल लिजे कि हमारे सामने ये है और इसमें हमको क्या निकालना है हमें निकालना है माल लो एक और कोई संख्या हम दे देते हैं ठीक है चलो एक चार को हटा लेते हैं और कुछ और लगा देते हैं माल लिजे 5 ही लगा देते हैं अब इस एक सिरेनी दे दिया गया है एक समुह दे दिया गया है संख्या का और इसका आपको माध्य निकालना हो माधिका निकालना हो, बहुलक निकालना हो, प्राज तो माध्धे समझ गए हैं जितनी संख्या है न इन सब को जोड कर उतना से भाग दे देना होगा तो माध्धे हो जाएगा यानि कि वो अवसद हो जाएगा ठीक है ना? तो जैसे 5 आ 4, 9 9, 6, 15, 15, 2, 17, 17, 4, 21, 21, 26, 27, 23, 33, 36, 36 माने सब जोड कर हुआ 36 अब लेजिए 36 जोड कर हुआ न और कितनी संख्या है? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो 8 से भाग लगा दीजिएगा चलिए अब अगर काटना है तो 4, 2, 8 चार नामा च्छतिस 9 बटा दू यानि सारहे चार दोस्तों ये हमारा निकल गया क्या जानते हैं? ये हमारा निकल गया माध्य यानि की निकल गया आउसत अब इसी संख्या का अगर आपको माधिका निकालना है माधिका तो सुनिए कैसे करना है माद्धिका तो इसको याद रखने के लिए माद्धिका निकालने का मतलब ये ऐसे सोची, अगर हम ये से बुलते मद्धेका निकाली है यानि कि बीच का बीच वला संख्या होगा लेकिन सबसे पहले इसको एर्रेंज करना होगा या तो इसको बढ़ते करम में, या घटते करम में, तो हम सीधा सीधा रहेगा कि बढ़ते करम में ही लिख लेते हैं, तो सबसे छोटा संख्या तीन, उसके बाद चार, तीन नहीं, सबसे छोटा संख्या इसमें दो है, दोस्तों दो से सुरू किया, दो एक बार है, फिर तीन लिखा, तीन भी एक बार, उसके बाद देखो, चार है कितने बार, दो बार, चार दोनों लिख लिया, चार के बाद पांच होता है, पांच भी लिख लिया, और चार कितने बार है, तीन बार है, तो तीन बार चार लिख दिये, ठीक है न, अब हमारा ये हो जाएगा माधिका, मादिका कौन? जो मद्धे का होगा, यानि बीच का होगा मादिका कोई से पढ़िएगा, याद रखने के लिए मद्धे का तो मद्धे का यानि बीच में तो एक, दो, तीन, चार, पांग, छो, साथ, आठ संख्या है आठ संख्या है तब बीच में कैसे करिएगा तो एक काम करिए तीन इधर से छाट दीजिए तीन इधर से छाट दीजिए अगर चार इधर से छाट ते चार संख्या इधर से छाट ते तब बीच में कुछ हो बचवे नहीं करता गरवरा आईए जाता तो 3 इधार से छाटे, 3 इधार से छाटे बीच में 2 संख्या बचा है, 4 और 5 4 पांच को जोड़के दूसरे भाग लगा दीजिए, मध्धि का संख्या निकल गया 5, 4, 9, 9 के दूसरे भाग दे दिए, सारह चार यानि इसका माधिका भी सारे चारे आया, अमाध भी सारे चारे आया था, कोई दिक्कत नहीं है, तो ये आपका हो गया माधिका, ठीक है न दोस्तों? अब अगर आपको इसी का बहुलक कहे, इसी का क्या कहे? बहुलक निकलने के लिए कहे, माधिका मतलब मध्य का निकलना था, बहुलक, तो जिसकी संख्या सरसे जादा है, बहुलक, मतलब बताता है कि जिसकी संख्या बहुलक हो, बहुलक में हो, यानि बहुत हो, बहुत हो संख भाया बहुलक कौन होगा बहुलक छा होगा कोई दिक्कत नहीं जिसकी संख्या सबसे ज़्यादा है अब अगर आपसे ये कह देता है कि इसी का परास बताइए परास ठीक ना तो परास को याद रखने के लिए इसी याद रखेगा परास माने परास्त परास्त मतलब हुआ हार हार होता है कब जब एगो खुब बरका पहलवान एगो छोटका पहलवान लर जागा बेचारा तो छोटका को पतक देगा बरका यानि परास हो जाएगा परास्त हो जाएगा तो इसमें सबसे बरका संख्या है सबसे छोटका है दू तब परास निकालने के लिए परास निकालने के लिए सबसे बरका में से सबसे छोटका घाटा दीजिए परास हो गया यानि परास्त हो गया इचारन मारा इदूरन मारा चारन से परास्त हो गया समझ गए तो चलिए अब आगे हम परसरन पर बात करेंगे विचलन विचलन पर बात करेंगे, इसकी एक टोपिक और बनेगी, आगे पूरा वीडियो देखिए, मज़ा आ जाएगा आज, आज का प्रसन आपके सामने और कुछ सवाल हम एक और वीडियो लेकर आएंगे, उसमें कराएंगे, पांच प्रेक्षन का माध्य 20 है, यदि एक प्रेक्षन जोर दिया जाता है, तो माध्य में 2 की विर्धी हो जाती है, जोरे गए, छाओवे प्रेक्षन का मान ज्याद कीजिए, बहुत अच्छा सवाल है दोस्तों, कहता है कि 5 प्रेक्षन का आउसत, यानि माध्य 20 है, माध्य हो या आसत है, एक ही बात है, तब 5 गुन में 2 की बिर्धी हो जाती है पहले माध्ध कितना था 20 अब 2 की बिर्धी हो जागा यानि अब हो जागा कितना 22 यही बात ना तो 6 प्रेक्षन का माध्ध बाइस यानि 6 का योग हो गया ये 5 का योग हो गया 6 के योग में से 5 का योग घटा देंगे एक छठा बच जाएगा यह 22 चा के कितना होता है 6 दूना 12 6 दूना 12 एक 13 132 यह 20 पचे 100 132 में से 100 गया तो 32 आया छठा प्रेक्षन यानि 32 कहा है ओप्सन 2 में यह हमारा एंसर हो गया आईए next question पर आते हैं देखिए second सवाल किसी बरामबरता बटन के लिए माध्धे माधिका और बहुलक के बीच के संबंद के बारे में निमलिखित में से कौन सा सत्य है दोस्तों इसको सत्यता की जानने के लिए एक फर्मूला आपको याद होना चाहिए वो फर्मूला क्या है देख लो बहुलक ठीक ना बहुलक बहुलक बराबर होता है यह बहुलक बराबर यहां लिखिएगा थ्री माध्धी का माध्धी का माइनस तू माध्ध अब देख लो यह फर्मूला है बहुलक बराबर थ्री माध्धी का माइनस टू माध्ध याद रखने के लिए देखो माध्धी का थोड़ा सा बड़ा लग रहा है माध्धे से तब बड़ा के साथ बड़ा संख्या चोटा के साथ चोटा संख्या ठीक ना अब देखिए इस से हमको ये निकल के आ जाएगा क्योंकि हमें इधार क्या दिया हुआ है माध्ध दिया हुआ है आप सोचिए अगर इटू माध्ध माइनस में इधार ले आते हैं तो प्लस में टू माध्ध टू माध्ध हो गया टू माध्ध बराबर क्या हो जाएगा फिरी माद्धी का तो हाई है फिरी माद्धी का रहने देते हैं फिरी माद्धी का अच्छा अब बहुलक उधर माइनस हो जाएगा बहुलक जाकर माइनस हो गया अब ये दो चल जाएगा बट्टा में, तो माध्धे बड़ावर हमारा ये हो जाएगा, थिरी माध्धी का, दोस्तों ध्यान देना, थिरी माध्धी का माइनस बहुलक, बहुलक, अब बट्टा में काउन? बट्टा में ये दो, थिरी माध्धी का माइनस बहुलक बट्टा द तो आपका answer option 2 में, ठीक है, बस clear है, चलिए, अगला सवाद, तो फर्मूला ये याद रखना है, बहुलक बराबर 3 माधी का, माइनस 2 माधी, माधी का बहुलक से थोड़ा बड़ा लग रहा है देखने में, इसलिए इसके साथ बड़ा संक्या, इसके साथ छोटा संक्या, परसरन, जोस्तों इसको जाने के लिए, परसरन, अभी आपको एक परास बताये थे, परास नहीं, परास और बुले थे, परसरन बाद में बताएंगे, आगया परसरन, तो ये परसरन है, ठीक ना, परास अपरसरन, परास को हमने याद कराया कि परास्त समझे, क्या समझे पर प्रास्त कोई कब प्रास्त मतलब हार होना कब हारेगा बढ़का छोटका के लराई में हार जाएगा नहीं तो सबसे बढ़का में से सबसे छोटका गटा देंगे अंसर हो जाएगा परसरन के लिए क्या करना होता है सबसे पहला काम आपको माध्धे निकालना होगा ध्यान रह तो 5, 6, 7, 9, 12, 15 का माध्ध निकाल दीजिए माध्ध निकालने के लिए माध्ध का क्या मतलब है और सब को जोड़ दीजिए 5, 6, 11, 11, 17, 18, 18, 19, 27, 27, 29, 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 30, 31, 45, 24 सब को जोड़ कर हुआ, 24 संख्या कितना है 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 संख्या है तो माध्ध कितना आया? 9 अब अब दोस्तों ध्यान देना अब एक काम और बसता है एक काम क्या बसता है? ये माध्ध जो 9 आया ना 9 में से इन सब को घटा घटा के उनका वर्ग करिए मतलब और जोडते जाइए 9 में से 5 घटा के बर्ग कर लिजी जोड लिजी इस 9 में से 6 को घटा कर बर्ग कर लिजी 9 में से 7 को घटा कर बर्ग कर लिजी फिर 9 में से 9 को घटा कर बर्ग कर लिजी 9 में से 12 को घटा कर बर्ग कर लिजी फिर 9 में से 15 को घटा कर बर्ग कर लीजी 9 मेn से 15 गहटा कर बर्ग कर लीजी ठिक है, और जितनी संख्या थी न intimately भाग दे दीजे, ये निकल गया आपका परसरन, अब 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 बता ये 9 में से 5 गया 4, 4 का स्क्वाइर कीतना होता है, 9 में से 5 गया 4 4 का स्क्वाइर 16 9 में से 6 गया 3, 3 के स्क्वाइर कितना, 3 के स्क्वाइर 9, 9 में से 7 गया 2, 2 के स्क्वाइर 4, 9 में से 9 गया 0, 0 के स्क्वाइर 0, 9 में से 12 गया 3, 3 के स्क्वाइर 9, 9 में से 12 गया, माइनस 3, माइनस 3 के स्क्वाइर, पलस में 9, आगे, 9 में से 15 गया, 9 में से 15 गया 6, 6 के स्क्वाइ उन सब को जोड़िएगा तो 74 आएगा बटा में 6 काटिएगा उपड़ 37 निच्चा 3, 37 बटा 3 आपका एंसर ओप्शन चाहँ चलिए अगला सवाल पर देखते हैं बाकी सब ठीक चलो भीया परसरन भी समझ में आ गया और परसार भी समझ में आ गया देखिए कोश्चन है कि 36, 53, 53, 57, 50, 40, 35, 49, 34 का समांतर माध आरे समांतर माध कहे चाहे माध कहे एक के बात है ठीक ना माध है निकलना है तो सब को जोड़ कर आज इतनी संख्या उतना से भाग देना हो गई दोस को संख्या है इन सब को एड करियेगा ना तो चार सव सैंटीस आएगा अब बटा में दोस तो बस यहीं हो जागा 43.7 ओप्शन कोन एक सब को जोड़ कर आज दोस से भाग दे देना है ठीक आईए समांतर माध कहे या माध कहे एक ही बात लिजिए इसका कहता है 7, 14, 13, 12, 21, 15 और 8 को माधिका ग्याद किजिए माधिका जब भी निकालना हो तो मध्यका निकालना हो मतलब पहले एरेंज कर देना है सबसे छोटी संख्या 7, तब है 8, तो 7, 8 हो गया, 9 नहीं है, 10 नहीं है, 11 है, 12 है, 13 है, 14 भी है, 14 है तो 15 भी है अच्छा एक बात, सब एक एक की बार है न, 15 है, 15 है, 20 है, अब क्या है भाई, 20 है, संख्या कितना है यह काउंट कर लिजेगा 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, मतलब कोई छूट ना जाए, इस वात का ध्यान रखना होगा आपको अब आपको माध्धिका निकलना है, तो मैंने पहले ही कहा कि बाबुरे इसको परहना कैसे है, माध्धिका मतलब मध्धे का, मद्धे का माने बीच का, तो सबसे बीच में कौन, 8 को संख्या है तो 3 को इधर छाटी है, तो 3 को इधर छाटी है, बीच में बचा 2 को, 12 और 13, 12 तेरा को जोड़िये, दू से भाग लगा दीजिए, बीच का निकल जाएगा 12, 13, 25, 25 को दू से भाग सारहे बार, यानि 12.5 आपका एंसर हो जाएगा कौन, अप्शन 3, कोई दिक्कत तो ना, बहुत अच्छा है, बहुत असानी से समझ में आ रहा है, चलिए, नेक्स्ट कुश्चन पर आते हैं भाई साहब लिजिए, किसी बटन का बर्ग चिन 16, 18, 22, 26 तो उस बटन का बर्ग माप क्या होगा अच्छा बर्ग माप का है, बटन का बर्ग माप यानि सेट का, तो आपको कुछ करना नहीं है, इसमें क्या होता है, तो अंतर करिए के दे दिया है दो लगातार संख्या का करमागत अंतर आपको बताना होता है मतलब दो करमागत संख्या का न अंतर तो इसमें अंतर चार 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 यह अंतर करके दिया है क्यानि यही हो जाएगा आपका अंसर चार दो करमागत संख्या का अंतर ही उस बटन का बर्ध माथ होता है तो यह हो जागा answer option 1 दो करमागत संख्या का अंतर अगला है दिये गए data का परास एवं बहुलक ग्याद करें तो सबसे पहले देखो परास परास निकालने के लिए मैंने बताया आपको कि अगर इसको थोड़ा साह से परते परास को परास्त परते अगोर बोटोर आपको परास मेंने आपको बताया कि परास मतलब परास्त जानि हार कभी होगा यह बढ़का छोटका के लड़ाई होगा तो सबसे बढ़का कौन 19 अग सबसे छोटका इसमें सबसे छोटका है सोला, ता उनतिस में से सोला को घटा दीजिये, कितना तेरा, तेरा रन से परास हो गया, यानि परास्त हो ठीक, उसके बाद, अब है बहुलक, बहुलक अच्छा, बहुलक से दिमाग में आ रहा है बहुलक, अब बहुत कहता, बहुत जिसकी संख्या बहुलक हो, यानि जादा हो जिसकी संख्या सबसे जादा तो इसमें सबसे जादा संख्या वाला कौन दीख रहा है, इवात वताईए तो देखिए, अठारा एक बार, दो बार तीन बार अठारा ही दीख रहा है सबसे जादा बार बाकी आप देखिएगा 17 दो बार ही आ रहा है 19 एक बार आ रहा है 28 एक बार यहां रहा है तो 18 जो है ना 18 सबसे ज़्यादा बार है यानि बहुला का 18 हुआ अपरास 13 हुआ 18 तेरा 18 तेरा 18 तेरा ओप्सन बी में ठीक चलिए next question पर आईए आठ नमबर दियेगा समुच्य का औसत एवां माधिका ग्याद कीजिए बताने की कोई जरूरत नहीं है औसत आप ऐसी निकाल दीजेगा तुरत निकाल दीजेगा देखिए साथ, पाँच, बारव, पाँच, सतरव, दू, उनिस, उनिस, साथ, 26, 32, 32, 35, 37, 33, 44, 47, 47, 47, 46, 43, आज तिरपन गो हुआ संख्या कहे गो है भाई तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छो, साथ, आठ, नो, दस, दस गो संख्या भाग लगा तो 5.3 हुआ सुनो, तो यह तो हो गया आपका कौन चीज, यह हो गया आपका कौन चीज, तो यह ओप्शन, अच्छा, दूग ओप्शन 5.3 बला है, चलो, यह हो गया पांद समलो तीन ये आपका निकल गया आउसत आउसत कहे या माध्य कहे एक ही बात है ठीक ना माध्य बोल देगा या आउसत बोल देगा वही बात है दूसरा अब कहता है माधी का माधी का निकलना है माधी का निकलना है तो इसको क्या करना है एरेंज करना है बढ़ते करम या तीन से पहले दो भी है दो है, दो कितने बार है? दो एक बार हो गया फिर तीन एक बार हो गया तीन एक बार हो गया उसके बाद आपका पांच आ जाता है कितने बार? एक, दो, तीन बार ठीक है? चार है नहीं तो एक, दो, तीन तीन बार पांच लिख दिया, ये तीनों पांच आपका हो चुका, उसके बाद छो लिख दीजिए, छो है, दो बार, तो दो बार छो लिख दिया मैंने, दो बार छो लिख दिया, अब सात भी है, दो बार, तीन तो हो ये चुका है, सात है भाईया, सात है, देखिए, एक, दो तीन बार, तो साथ है तीन बार, साथ तीन बार लिखा गया है, अब हमको लगता है हो चुका है, तो दो दू चार, दू छो, दू आठ, दू दस संख्या हो गया, अब इसमें कहता है माधिका, माधिका निकलना है माने मध्धेका निकलना है तो दो संख्या में मत देका कई से निकलेगा तो चार गो इधर से छाट देंगे चार गो इधर से छाट देंगे पांच पांच गो छाट तो सब भे गायब हो जाता खत्मे हो जाता इदू गो संख्या बचा पांच आच हो दू संख्या को दू से भाग करिए बीचका निकलेगा पांच हो एक ग्यारा एक आरा को दू से भाग दीजेगा सारहे पांच पांद समलो पांच यानि पांद समलो तीन, पांद समलो पांच पांद समलो तीन, पांद समलो तीन, पांद समलो पांच सुनिए, एक बात बताईए, इसका माधी निकल लीजेगा, सब को जोर कर जीतना संख्या उतना से भाग, एक, दो, तीन, चार, पांच, छो, साथ, आठ, नौ, नौ संख्या, नौ से भाग दे दीजेगा, जोर के माधी निकल गया, बहुलक, बहुलक वो होगा, जो इसमें सबसे ज़्यादा दिखाई दे रहा होगा, इसमें सबसे ज़्यादा देखे, यहां पर देखेंगे, तीन एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, नवगो संख्या में चार बार तहीं अकेले है, तहीं हो जाएगा आपका, अम माधिका निकलना है, तो सब को arrange कर लीजेगा, मने बढ़ते कर में हैं, सबसे बीच बाला हो जाएगा, इस बाला बना लीजेगा, छीक है, इस डाट कान है, सबसे बार, एक एंग के संख्या है, तो सबसे बड़ा बढ़ा संख्या नो ले लीजेगा, अज सबसे छोटा संख्या बढ़ ये 4, 4 ए ठीक है, 9 में से 4 जायगा, तो 5, option D आजाएगा, option D, कुछ करने की जरुरूत नहीं है, सबसे बड़ी, सबसे छोटी संख्या को चेक कर लिजेगा, निमन संख्या समुच्छे का माद घ्याद कीजिए, माद घ्याद करना है, जितनी संख्या है सब को जोड कर, 8, 0, 5, 3, इस सब को कांट करके जोड के उतना से भाग दे दीजिए, आपका एंसर हो जाएगा, आईए 12 नमर सवाल देख लिजिए, 12 नमर में है आई दून्न मिलका एक हुआ अधा धा एक, ता एक एक दू, आद दू आएक तीन, तीन आदू पांच, आद पांच आएक छो, छो आधा, सारहे छो, सारहे छो मतलब तेरा बटा दू, तेरा बटा दू, सब संख्या कर गो हुआ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 संख्या के योग मे नव से भाग तो उसत निकल जागा, मतलब माध्य निकल जागा, यानि तेरा बटा ये नवदूना अठारा, तेरा बटा अठारा कहा है भाईया, आप्शन B में है, हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, तो चलिए हम मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, थैंक्यू, बेस्ट झाला.